ये है दोस्तों jaipur jantar hostel का बाहर का एरिया। ये जो जयपुर में सिंधी कैंप बस स्टैंड है उसके 500-700 मीटर के अंडर में ही ये hostel. और ये जो hostel है वो jai niwas hotel एक है, उसी का पार्ट है। इसी की वजह से ये जो hostel है इसका मेंटेनेंस काफ़ी अच्छा है। अगर बुकिंग डॉट कॉम पे इसकी रेटिंग देखेंगे तो नाइन रेटिंग है इसकी। मेन सिटी में होने के बाद भी दोस्तों इस hostel में रह के ऐसा लगता है कि जैसे नेचर के बहुत ही ज़्यादा करीब है। काफ़ी ग्रीनरी है, अच्छा खासा माहौल है, साफ़ सुथरा है और चिड़ियों की चहचहाट भी इसमें आती रहती है। अभी दोपहर का टाइम है फिर भी इतनी बर्ड्स की चिर्पिंग है। मॉर्निंग के टाइम में आप इमेजिन कर सकते हैं कि मतलब क्या ही सही माहौल रहता होगा। इस hostel की दोस्तों सबसे ख़ास बात है यहाँ की क्लीनलीनेस, यहाँ के स्टाफ और यहाँ की सर्विसेज। ये है दोस्तों इसका hostel वाला एरिया, उसके बाहर का थोड़ा माहौल है, ग्रीनरी वगैरह देख लीजिए आप। और चलिए इसमें आगे चल के देखते हैं कि आगे क्या सीन है। वैसे मैंने यहाँ के स्टाफ से पूछा कि इस hostel में आप स्मोकिंग ड्रिंकिंग कर सकते हैं या नहीं, तो उन्होंने मना कर दिया। बट स्टिल अंदर में देखा मैंने कुछ लोग फ्रेंड्स वगैरह हुए थे, वो स्मोक कर रहे थे, शायद ड्रिंक भी कर रहे थे। सो बेसिकली ये है कि आप स्मोक ड्रिंक करिए बट किसी को प्रॉब्लम उससे नहीं होनी चाहिए। और ये जो चेयर वगैरह लगा हुआ है यहाँ पे आप स्मोक कर सकते हैं, यहाँ अलाउड है, ऐसा उन्होंने बताया। तो चलिए एंटर करते हैं इस hostel में। ये इसका एंट्रेंस वाला एरिया, यहाँ साइड में आपको जूते वूते रखने के लिए लॉकर जैसा कुछ बना हुआ है, छोटा छोटा लॉकर है, यहाँ रख सकते हैं। बट मैं जब आया तो सब पहन के जा रहे थे, कोई दिक्कत नहीं था। और यहाँ से आप एंटर करते हैं जैसे ही तो वॉल पे जो पेंटिंग्स वगैरह बनी है काफ़ी खूबसूरत है। सामने आपको दिख रहा होगा वो भी काफ़ी सही माहौल है। लाइटिंग और ये जो पेंटिंग्स है काफ़ी मतलब काफ़ी सही है। यहाँ से जो स्टेयर्स जाती है ये ऊपर को ऊपर लेटरिन बाथरूम है कॉमन, वो भी काफ़ी साफ़ सुथरा है। और रूफ टॉप भी है, वहाँ पे भी आप जाके चिल कर सकते हैं, बैठ सकते हैं चेयर वगैरह लेके। और ये जो एरिया यहाँ कुछ स्पोर्ट्स वगैरह, ये कौन सा स्पोर्ट्स कहते हैं, इसे हाथ से ही खेलते हैं, I don't know about this, soccer जैसा कुछ है। वहाँ एक मिनी लाइब्रेरी है, कुछ बुक्स वगैरह रखे हैं, आप चाहे तो यहाँ पढ़ सकते हैं। और यहाँ कुछ सीटिंग अरेंजमेंट है, चाहे तो बैठ सकते हैं, बारिश वारिश हो रही है या फिर कुछ भी, दो लोग तीन लोग बैठ के ऐसे मज़े कर सकते हैं। और ये विंडो से आप देख रहे होंगे यहाँ का एक सिटिंग एरिया है, काफ़ी सही माहौल रहता है दोस्तों यहाँ का। बीच में एक जो पौधा दिख रहा है उसके नीचे पानी है, पॉन्ड जैसा बहुत छोटा सा, और उसमें कुछ फिशेस भी हैं बहुत छोटे छोटे। और ये इसका नोटिस बोर्ड वाला एरिया है।
यहाँ काफ़ी नोटिसेस वगैरह लगे हैं, जैसे ये ब्रेकफास्ट मेनू है, लंच मेनू है। यहाँ की खास बात यह है कि अगर आप इस hostel में रुक रहे हैं तो jai niwas जो होटल है उसका आप जो ईटिंग वाला एरिया है वो यूज़ कर सकते हैं। Like one thirty five, one forty rupees में वहाँ मील की था मील की थाली मिलती है, उसे आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सही रहता है वो, थोड़ा क्वांटिटी कम रहता है बट क्वालिटी सही रहता है। इसी तरह से लंच वगैरह का भी है और कुछ ट्रिप वगैरह का है, साइकिलिंग टूर ट्रिप वगैरह का, वो सबको आप यहाँ देख सकते हैं। ये मैं आपको वीडियो में डाल दे रहा हूँ। इवन अगर आप अपना टॉवल नहीं लाए हो तो यहाँ पाँच सौ रुपये सिक्योरिटी मनी जमा करके इनका टॉवल यूज़ कर सकते हो। जब आप जाओ तो आप टॉवल इनका जमा कर दो और पाँच सौ रुपये रिटर्न ले सकते हो, ऐसे कुछ है। और ये सामने का माहौल, आराम से बैठो, सो, दोस्तों के साथ चिल करो। और ये जो ऊपर स्टेयर्स हैं, यहाँ पर आके कुछ गेम्स वगैरह, कैरम वगैरह है, लूडो है, और काफ़ी सही चिल वाइब्स रहते हैं यहाँ की। लाइटिंग वगैरह जब रात को होती है तो दोस्तों के साथ बैठ सकते हो और काफ़ी सही आप गेम वगैरह खेल सकते हो, मस्ती कर सकते हो। वहाँ देखो सिगरेट वगैरह के पैकेट वगैरह पड़ी है, कुछ ग्लास वगैरह भी पड़े हुए थे यहाँ पे। तो अगर किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हो तो आप ये सब भी इंजॉय कर सकते हो यहाँ। ये है दोस्तों वो कॉमन एरिया, काफ़ी चिल वाइब्स रहते हैं यहाँ पे, काफ़ी सही माहौल रहता है इवनिंग के टाइम में यहाँ पे। लाइटिंग वगैरह काफ़ी सही रहती है। यहाँ पे आप बैठ सकते हो, चिल कर सकते हो, इंजॉय कर सकते हो दोस्तों के साथ, मतलब जो आपके hostel में ही दोस्त बनेंगे उनके साथ। और यहाँ पे कुछ छोटे मोटे प्रोग्राम भी रख सकते हो, अरेंज करवा सकते हो आप सैटरडे संडे को अगर ग्रुप में आ रहे हो तो। अगर आप गिटार वगैरह ये सब लाए हो तो कुछ सिंगिंग वगैरह कर सकते हो, मज़े कर सकते हो। और देखो जो मैं बता रहा था, इस जो छोटा सा पॉन्ड है उसमें फिशेज भी हैं, वो देखो छोटी छोटी दिख रही होगी आपको शायद, मैं अगर जूम किया होऊंगा तो। यहाँ भी आप अपने दोस्तों के साथ चिल कर सकते हैं यहाँ जो बैठने का। और ये जो एरिया है खिड़की से आपको दिख रही है, ये वैसे तो उस साइड से इसका गेट है और लॉक है, बट ये कुछ ऐसा लग रहा है कि ऑफिस वगैरह की मीटिंग वगैरह कुछ रखना चाहते हो तो यहाँ अरेंज कर सकते हो। सामने एक वाइट बोर्ड लगा हुआ है, डिजिटल बोर्ड है वो शायद, और कुछ म्यूज़िक सिस्टम भी लगे हुए हैं, एसी वेसी सारा कुछ लगा हुआ है। सिटिंग अरेंजमेंट भी यहाँ है थोड़ा बहुत, और आप करवा सकते हो चाहो तो।
तो आप अगर बिजनेस ट्रिप वगैरह के लिए भी आना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो आप यहाँ पे। अब चलते हैं हम इसके छत वाले एरिया पे। वहाँ पे भी काफ़ी सही वाइब्स है और काफ़ी साफ़ सुथरा है। आप कपड़े वगैरह सूखने के लिए वहाँ डाल सकते हो और वहाँ का जो कॉमन लैट्रिन बाथरूम है उसे भी आप देख लेना, काफ़ी साफ़ सुथरा है, उसे भी आप यूज़ कर सकते हो चाहो तो। यहाँ भी इवनिंग के टाइम में काफ़ी डीम से डीम सी और पीसफुल लाइटिंग रहती है। यहाँ आप चेयर वगैरह लेके बैठ सकते हो दोस्तों के साथ। और ये ग्रीनरी वगैरह जो है, हवा सही आते रहता है शाम के टाइम, सही माहौल हो जाता है जयपुर का। और छोटा मोटा कुछ प्रोग्राम वगैरह यहाँ कराना चाहते हो वो भी कर करा सकते हो। अब चलते हैं इनका जो छत पे कॉमन लैट बाथ है उसे देख लेते हैं। काफ़ी साफ़ सुथरा है, ये देख लीजिए आप। एक साइड पूरे बाथरूम है और एक साइड पूरा टॉयलेट है। बाथरूम में शावर वगैरह लगे हुए हैं और सफाई भी काफ़ी ठीक ठाक है, तो इसे आप यूज़ कर सकते हैं। और एक अच्छी बात, इस पूरे hostel में विंडोज़ हैं ठीक ठाक। और ये है आपका जो बंक बेड है उसके ऊपर उसके साथ आपको क्या मिलता है कि बैग जैसा है, इसमें आप कुछ अपने चार्जर वगैरह छोटे मोटे सामान रख सकते हो। एक फ़ैन मिलता है, कुछ हैंग करने के लिए आए हैं कपड़े वपड़े रख सकते हो। चार्जर वाला पॉइंट है, लाइट है, अगर आपको पर्सनली कुछ पढ़ना वढ़ना है तो आप ये लाइट यूज़ कर सकते हो। और एसी चलते रहता है। एसी का जो माहौल है ये बताते हैं कि मतलब सवेरे दस बजे बंद हो जाती है, बट हम थे तो चौबीस घंटे चल रहा था एसी, कोई दिक्कत नहीं था। और ये इसका रात का माहौल है, इसकी लाइटिंग वगैरह देखो और पीसफुल एकदम वाइब्स रहते हैं। आप यहाँ बैठ सकते हो, दोस्तों के साथ बैठ सकते हो, म्यूज़िक वगैरह एंजॉय कर सकते हो। और मैं एक बार पूरा hostel दिखा देता हूँ आपको रात के समय में इसकी लाइटिंग की क्या अरेंजमेंट है और कैसा दिखता है। ये देखिए जो इसका एंट्रेंस, मेन एंट्रेंस वाला एरिया है वो कैसा है, काफ़ी सही लाइटिंग है। और आगे का भी एरिया जो देख रहे थे हम लोग, जो कॉमन एरिया था वो देखिए यहाँ की लाइटिंग वगैरह। इससे आप इमेजिन कर सकते हैं कि मतलब क्या सही माहौल रहता है यहाँ।